Hi friend, welcome to my YouTube channel. स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। गाइज आज बहुत ही आसान सी recipe जो कि इतनी हेल्दी है, बहुत ही ज़्यादा tasty है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। अच्छा लगे तो please like do subscribe my channel. इधर लेना है मिक्सी का एक जार, हरा धनिया, अदरक के डालेंगे आधे इंच, तीन से चार हरी मिर्च, लहसुन की कलियां डालेंगे, आइस क्यूब डालना है, अच्छे से सेट कर लेना है इसको, एकदम फाइन पीस लेना है। देख सकते हैं ये बहुत अच्छी सी पीस के रेडी हो गई है। स्वाद अनुसार डाल देंगे इसमें नमक। देख सकते हैं इस तरह से साइड में रखेंगे। फिर से एक ग्राइंडर जार लेना है। देख सकते हैं इधर मैंने रात के फूले हुए चावल लिए थे। आप कोई से भी चावल ले सकते हैं, आपके घर में जो भी चावल इस्तेमाल होते हों, बासमती के हैं या फिर खंडा होते हैं वो, या कोई से भी मतलब जो आपके देसी चावल होते हैं वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देख सकते हैं ये चावल बहुत अच्छे से फूल गए हैं, बिल्कुल इनमें मतलब अंदर कड़ापन नहीं है। इसमें बस आधे से आधे कप पानी ऐड करना है, अच्छे से ढक्कन को सेट करना है। इस मिक्सी जार में ना बहुत ही अच्छी सी एक क्लिप लगी होती है जिसकी वजह से बहुत ही स्मूथली आसानी से ग्राइंड हो जाती है कोई भी चीज़। तो देख सकते हैं इधर चावल बहुत अच्छे से ग्राइंड हो गए हैं, एकदम स्मूथली फ्लफ़ी जैसे बैटर हो गया है बिल्कुल इस तरह से। तो गाइज़ ये बहुत ज़्यादा थिक है, अभी इतना थिक अपन को नहीं चाहिए है। तो देख सकते हैं इसको ट्रांसफ़र करेंगे एक बड़े बाउल में। इस तरह से एकदम फ्लफ़ी लग रहा है ना डोसा के बैटर जैसे, लेकिन ये डोसा का बैटर नहीं है। देख सकते हैं इधर मैंने लिया है एक गिलास भर के पानी। हल्का हल्का करके ये सारा पानी ऐड कर देना है, एकदम से बिल्कुल मत डालिएगा, ये बात बहुत ज़्यादा ध्यान रखने वाली है। तो देख सकते हैं इधर अभी ये दूध कंसिस्टेंसी का नहीं हुआ है, अभी और पानी ऐड करना है इसमें। इसके साथ ही ऐड कर देंगे हम स्वाद अनुसार नमक, क्योंकि नमक के बिना तो कोई भी recipe अच्छी नहीं लगती। आइस क्यूब डालना है गाइस, आइस क्यूब से होएगा ये कि ये धीरे धीरे हल्का हल्का पतला सा होता जाएगा, एकदम रनी बैटर बन जाएगा, एकदम से वो नहीं होगा, एकदम से पतला नहीं होगा। तो देख सकते हैं इधर मैंने ठंडा हुआ तवा लिया है, अभी बिल्कुल गर्म नहीं है। हाथ से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ऑयल डाल के इस तरह से। आपके पास ब्रश हो तो बिल्कुल आप उसी से कीजिए, मेरे पास ब्रश नहीं है। तो देख सकते हैं इस तरह तवे को चेक कर लेंगे फ्लेम ऑन करके। बहुत अच्छे से तवा गर्म हो गया है, हाई फ्लेम पे तवा गर्म होना चाहिए। इस तरह से करछली से लेके बैटर डालना है आपको, ये नहीं देखना कि ये गोल बन रहा है चौकोर बन रहा है, इसकी डिज़ाइन कैसी बन रही है, लेकिन इस तरह से आपको बैटर बहुत ही स्पीड से फैला देना है। जब फैल जाए तो देख सकते हैं अपने आप एक मिनट नहीं लगता गाइस, बहुत आसानी से तवा छोड़ देता है। और इस तरह से इसको पलट देना है। देख सकते हैं कितना सुंदर जालीदार नाश्ता बन के रेडी हुआ है, एकदम कम तेल में, बहुत ही कम टाइम में, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बन के रेडी हुआ है, आसानी से बन गया है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसी तरह से मैंने सारे पीसेस बना के कंप्लीट कर लिए थे, जो कि बच्चों के tiffin में रखिएगा गाइस, सच में वो बहुत एक्साइटेड होके खाते हैं।
इस तरह से बना के रेडी कर लेना। ये बहुत स्मूथली बनते हैं, बहुत ज़्यादा मुलायम रहते हैं। गाइस आप इसको खुले में भी रखेंगे ना, मीन्स डिब्बा बंद करके नहीं रखेंगे तो देख सकते हैं इस तरह बिल्कुल मुलायम ही रहने वाले हैं पूरे दिन, कड़े बिल्कुल नहीं होते। रोटियां तो रोटियां भी कभी-कभी कड़ी हो जाती हैं, लेकिन ये इनकी खासियत ये है कि ये बिल्कुल कड़े नहीं होते। तो देख सकते हैं एकदम हरी चटनी टमाटो केचप के साथ आप इसको एंजॉय कर सकते हैं, बच्चों के tiffin में रख सकते हैं, खुद नाश्ते में बना सकते हैं। बहुत कम टाइम में और कम इंग्रेडिएंट से बन के रेडी हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं, बहुत कम तेल लगता है। तो देख सकते हैं गाइज, आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like do subscribe my channel, लेकिन एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। गाइज देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, एकदम कितना छोटा सा पीसेस बन गया है, कितना बड़ा तोड़ा था मैंने, ये डोसे से भी ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। इनकी बढ़वारी करते मैं थक नहीं पा रही हूँ गाइज़, आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये recipe आपको कैसी लगी। ये देखने में भी सुंदर लगती है और खाने में तो मत पूछो, और हेल्दी है क्योंकि हमने kachche chawal से बनाई है और कम तेल से बनाई है। मिलती हूँ जल्द एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव।